हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो आज का जो ब्लॉग है ये बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड ब्लॉग है। सभी लोग बोल रहे थे दी एक बार home tour दे दीजिए, कुछ क्लियर नहीं हो रहा। जबकि मेरे चैनल पे ना एक वीडियो ऑलरेडी है, लेकिन आप लोग की रिक्वेस्ट पे एक बार home tour और दे देते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं सीढ़ी पर आ चुकी हूँ और ये सीढ़ी जो से नीचे जो है ना वो मेन है गेट, और बस उससे इंटर करेंगे तो ये आपको सीढ़ियाँ मिल जाएंगी। सीढ़ियों से अगर ऊपर चढ़ते, अगर चढ़ते हैं तो, नहीं चढ़ते हैं तो कुछ नहीं दिखेगा। <laughs> चढ़ेंगे तो यहाँ पे दो आप लोगों को रूम दिखेगा, एक आपको राइट में दिखेगा, एक लेफ्ट में दिखेगा। तो लेफ्ट वाला जो सामने में मेरे पड़ोसी हैं वो रहते हैं, <laughs> ये उनका घर है। और जस्ट इधर अगर मुड़ेंगे राइट साइड में तो ये मेरा घर है, यानी कि हम सभी का घर है। तो चलिए आप लोगों को अंदर घुस के दिखाते हैं कि फर्स्ट एंट्रेंस और फर्स्ट रूम कौन सा है। तो ये जैसे ही आप अंदर घुस, अंदर इंटर करते हैं तो ये आप लोगों को जीसू का रूम दिखता है, और जो कि कई बार makeover होने के बाद अब इसका ये फाइनल लुक है, ऐसा कह सकते हैं, या आगे भी आप लोगों को चेंज मिल सकता है। तो फिलहाल के लिए ये है। तो यहाँ पर एक चार बाई छः का बेड लगा दिए हैं, एक सोफ़ा है, बस इतने ही स्पेस है। एक लकी बैम्बू ट्री है जो कि कोने में, और ये प्लास्टिक का नहीं है। मैं आप लोगों के बाकी जो जो क्लियर है ना, जो क्वेश्चन आते हैं वो भी क्लियर करेंगे। ये वाला जो गेट है ये हॉल में जाता है, सामने में आपको मिलेगा किचन, और इधर अगर घुसेंगे तो आपको बेडरूम दिखेगा। तो मैं अभी आप लोग को अंदर ले चलूँगी। तो ये देख लीजिए, ये है छोटा सा मेरा घर, और ये मेरा खुद का घर नहीं है, और ये ना तो रेंट पर है, ये मेरे हस्बैंड को ऑफिस से मिला हुआ है। हाँ, रेंट है इसका ओनली हंड्रेड रुपीज़। <laughs> सौ रुपये इसका हम लोग भाड़ा देते हैं, बस ये जान लीजिए। वो भी आप अगर देखिए तो मेंटेनेंस के नाम पे लेते हैं कि अगर कुछ फूटा टन टूटा तो वो लोग जो आते हैं ना उसके ऊपर लेते हैं, ठीक है। तो ये है मेरा लकी बैम्बू ट्री, और जो कि जब से घर में आया तब से थोड़ा सा इसके जो पत्तियां ना वो पीली हो रही हैं। और इधर एक विंडो है और जो कि जिसमें सिर्फ डस्ट ही आता है, हवा कम ही कम आता है, लेकिन हाँ फिर भी है, हवा पास होने के लिए एक घर में होनी चाहिए, रोशनी आती है भरपूर, जो कि एक घर के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्व रखती है। कि जिस घर में रोशनी रहती है ना, खिड़की खुली रहती है, हवाएं आती है, तो वो घर तो वा, वाकई बता रहे ऐसे ही। तो चलिए फिर अंदर घुसते हैं और आप लोगों को अब हॉल में लेके चलते हैं। तो ये वाला जो गेट है अब अंदर चलते हैं, और यहाँ पे जब आएंगे तो सामने ही आपको दो सोफ़ा मिलेगा, एक सामने अलमारी मिलेगी, और इधर ये हॉल है। आ, चाहते तो इस पे डाइनिंग टेबल रख सकते थे, लेकिन हम लोग के पास ऑलरेडी इतना सारा सामान था कि डाइनिंग टेबल को हटा दिया गया, पहले हम रखे थे। और अलमारी के लिए आप लोगों के बहुत सारे सवाल होते हैं कि दी ये अलमारी वहाँ रख दीजिए, ये अलमारी वहाँ रख दीजिए।
हकीकत ये है कि अब ब्लॉग में कितना दिखता है ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये अलमारी ना बहुत चौड़ी है तो ये कहीं पे भी एडजस्ट नहीं हो पाती है। इस वाला जो ये वाला डोर है ये बेडरूम के लिए जाता है और इधर जहाँ पे पर्दा लगा है ये है टॉयलेट बाथरूम है और इधर आप अगर राइट में जाएंगे तो वो है किचन, ठीक है। और उधर सामने में जिया के लिए बेड लगा है और इधर आपको दो सोफ़ा दिख रहा है। हाँ, स्पेस कम है इधर उधर से, लेकिन फिर भी दोनों से साथ में सोफ़ा अच्छा लगता है। <laughs> तो चलिए दिखाते हैं आप लोग को जिया का बेड, जो कि आप अगर मेरे साथ शुरू से जुड़े हुए हैं तभी आप लोग को पता ही कि मैं हाल ही में ये बेड बनवाई हूँ, ऑर्डर करके इसके नाप से बनवाए थे और जो कि मुझे बहुत अच्छा। और इसकी जो शान है ये है इसका वॉल स्टिकर, जो कि लगाना तो उसमें जान आ गई मेरे घर में। तो कभी-कभी छोटी-छोटी जो जो चीज़ें होती है ना उससे ही आपके घर की खूबसूरती बढ़ जाती है। इधर में आ, ये पोस्टर लगा हुआ है, खाली स्पेस था ना तो थोड़ा सा नहीं, और अब अच्छा लग रहा था। इधर घड़ी लगी है, इधर एक्वेरियम है जो कि इसमें एक भी मछली नहीं है, ठीक है। तो अब इधर आते हैं तो इधर देखिए सामने में टॉयलेट है और इधर जो जस्ट है बगल में ये बाथरूम है, ठीक है। तो बस ये चीज़ क्लियर हो गया। इधर सामने में छोटा सा स्पेस दिया गया है बस आने जाने के लिए, बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है। यहाँ पे आपको वॉश बेसिन मिल जाएगा। और अब चलते हैं किचन में। तो किचन तो वैसे आप लोग ब्लॉग में बहुत बार देखे हैं, बस ये छोटा सा आप लोगों को home tour दे रहे हैं कि हाँ आप लोग को क्लियर हो जाए। तो ये है मेरा छोटा सा किचन, छोटा सा नहीं है माशाल्लाह बहुत बड़ा है। <laughs> तो यहाँ पे फ्रिज है और फ्रिज के इधर जस्ट बगल में गैस वॉस रखे हैं और ऊपर में डब्बा हुआ जैसे कि नॉर्मल है। सामने में आपको सिंक मिल जाएगा और जस्ट इधर सिंक के बगल में ना विंडो है और ये भी काफ़ी चौड़ी विंडो है और जो कि रोशनी के लिए, हवा के लिए बहुत, और ये मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ना अगर लाइट बंद भी रहती है ना तो भी इतनी रोशनी रहती है कि आप आराम से कुछ काम कर सकते हैं। और मैं ना इधर से थोड़ा सा इधर उधर का देखती भी रहती हूँ, कुछ भी शोर होता है तो हाँ, और रोड के जस्ट बगल में है तो आवाज़ भी उधर से आती रहती है, तो मन लगा रहता है। तो अब चलते हैं बेडरूम की तरफ और बेडरूम दिखाते हैं कि मेरा बेडरूम कैसा है। हाँ छोटा सा है लेकिन फिर भी माशाअल्लाह हमारा घर बहुत ही अच्छा है और एक छत है आपके, बस यही बहुत बड़ी बात है। तो ये है छोटा सा, इसमें दो विंडो दिया हुआ है, एक इधर की तरफ एक उधर की तरफ, यानी कि एक है जो सामने रोड की तरफ है और एक जो विंडो का है ना वो मेरे आंगन में जाता है। इधर आंगन है, इधर छोटा सा बच्चों के लिए बुक वुक के लिए रखे हैं कबर्ड, तो कबर्ड में बच्चों के ही कॉपी किताब है। और इधर आपको टीवी मिल जाएगा, स्पीकर मिल जाएगा। और ये रहा मेरा आंगन, जो कि सबको पूरे घर में सबसे जो प्यारा लगता है वो मेरा आंगन ही लगता है। सबको बहुत अच्छा लगता है, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है और यही आंगन की वजह से ही मैं इस घर में आई थी। तो यहाँ पे दो चेयर है और बस बेड है। और ये जो बेड है ये सिंगल सिंगल अलग अलग है, यानी कि एक जो बक्सा होता है वो है और एक ना तीन बाई छः का दीवान है। तो उससे अच्छा खासा डबल बेड तैयार हो चुका है। और अब चलते हैं तो इधर आते हैं, इधर में ड्रेसिंग टेबल है और जस्ट उसके बगल में ये है विंडो। तो ये जो है ये आंगन के पूरा आंगन, यहाँ से बैठ के ना आप आंगन देख सकते हैं, रोशनी भी अच्छी आती है, हवा भी अच्छी आती है। तो ये देखिए आप लोग यहाँ से आंगन देख सकते हैं। जस्ट इसके बगल में वाईफाई लगा हुआ है, वाईफाई तो ज़रूरी है, आजकल हर घर को वाईफाई चाहिए। और उधर के साइड में ना रेक बना हुआ है और रेक को मैं हम लोग पर्दे से कवर कर दिए हैं कि थोड़ा अच्छा लगता है। अब रेक पूरा खुला, पूरा पूरे में रेक बना हुआ है। तो अब चलते हैं आंगन में आ जाते हैं। और ये देखिए माशाल्लाह ये आंगन वाकई बता रहे बहुत अच्छा लगता है, मुझे अच्छा लगता है। तो ये है छोटा सा आंगन, छोटा सा नहीं बड़ा सा आंगन है। और जब धोते हैं ना तब समझ में आता है कि कितना बड़ा सा आंगन है। तो वहाँ पे जो बेंच था, जो आप लोग देखें कि अभी कुछ दिनों में सफाई चल रही थी और काफ़ी अच्छा एकदम, नहीं तो पहले यहाँ पे कूलर था और बहुत सारा सामान था, तो अभी हाल ही में साफ़ हुआ है। तो ये रहा। और यहाँ पे देखिए तो गमला एकदम लगा हुआ है और गमले में पौधे लगे हुए हैं। और इधर साइड में अगर आपको मैं दिखाऊँ तो यहाँ पे वॉशिंग मशीन है, जो कि मैं वॉशिंग मशीन आंगन में ही रखती हूँ और आंगन में ही, क्योंकि और कहीं रखने की कोई जगह ही नहीं है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरा home tour अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो एक लाइक तो करते जान जाइएगा। फिर मिलेंगे कल एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं कल नए ब्लॉग के साथ।